असलाम वेक्व एर्वन एसन फारूक एर उमीद करता हूँ आप सब खेर खेरियत से होंगे और कल का दिन हमारा माशाला अच्छा गुजरा आपको सेल दी थी मैंने आपको बताया था कि आपने वेट करना है उस वक्त मार्केट इस केंडल पे चल रही थी आपको का था कि आप आपको तक्रीवन 63 पिप्स का प्रॉफिट हुआ और अगर अभी भी आपकी वे ट्रेट चल रही है तो अभी तक्रीवन 40 पिप्स का प्रॉफिट जो है वो चल रहा होगा कम प्रॉफिट क्योंकि मार्केट ने इतनी जादा मूव नहीं दी मगर अल्ला का शुकर है हमने अ जो है मार्केट कहां जाना चाहती है क्या कहती है और साथ में जो है जो लोग पहली बार ये वीडियो देख रहे है पहली बार इस चैनल पे है चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें ताके कोई भी वीडियो अप्लोड की जाए तो आपको जो है फौरी तोर पे नॉटिफिक जो है वो अल्ला का शुकर है एकुरेसी हमारी चल रही है और बहुत जबरदस तरीके से जो है हम लोग रोज प्रॉफिट कमाते हैं माजरत चाहूंगा अचा गोल्ड जो है ये एरिया जो है ये थोड़ा स्ट्रॉंग है गोल्ड के लिए अभी तो आपने गाइस क्या करने है अभी H1 की केंडल बंद होने में तकरीबन आदा घंटा हमारे पास है तो आपने आदा घंटा वेट करने और इंशाला अगर ये केंडल इसी तरह सेल में बंद होती है जूम करके दिखाऊ सेल में अगर ये केंडल बंद होती है तो आप यहां पे जो है सेल करेंगे और उ आपने stop loss जो है वो break even कर देना है यहां पर मेरे हिसाब से थोड़ा से pause लेगी market फिर वापस आएगी उपर और यह मजीद अपना जो है sell का सफर जो है यह जारी रखेगी इस तरीके से हमारा target जो होगा वो तकरीबन 100 पिप्स का होगा और आपका stop loss होगा 100 पिप्स इस पर आप यह कर सकते हैं कि आप जो है न क्यूंकि मेरे हिसाब से market की potential है 200 पिप्स देने का तो आप इसको stop loss break even break even करके जो है इसको लंबा लेके जा सकते हैं और मुझे उमीद है कि यह काफी अच्छा जो है वो आपको profit दे देगी trade आपका stop loss जो है वो इस trend line से उपर होगा 1790 पे आपका stop loss होगा और इंशाला इंशाला मैं बहुत पुर उमीद कि यह बहुत अच्छी trade आपको profit देके जाएगी दूसरा scenario अगर यह area break हो जाता है 1790 का तो आपने buy लेनी है इस area से वापस आने पर 179290 तक market का वापस आने का wait करना है और अगर यहाँ पर buy का h1 candle बनेगा तो आप जो है buy कर सकते हैं ठीक है बहुत simple तरीके से मैं समझा रहा ह होता हूँ कुछ लोग जो है उस पे भी कह रहे होते कि यार एक direction दें तो मेरे भाईयों आप Forex छोड़ दो क्योंकि आप नुक्सान ही करोगे क्योंकि उसकी वज़ा यह कि market जो है कोई भी बंदा एक direction इवन जो most professional traders हैं आप उनकी वीडियो उठा के देखें वो multiple directions दे रहे ह managers को वो भी इसी तरीके से दी जाती है कि इस level से नीचे नीचे sell है इस level से उपर अगर market जाती है तो buy में जाएगी ठीक है तो Forex मेरे भाईयों इतना असान नहीं है कि आप लोग अगर यह चाओ कि एक direction मिले यही वज़ा है कि पूरी दुनिया में कोई एक भी signal provider नहीं है जो इस तरह से करे कि मेरा हर signal काम्याब होता है 90% accuracy है कोई भी असा नहीं है उसकी वज़ा कि signals provider का फसते हैं जब वो signal दे देते है तो अब वो एक direction में signal दे रहें ठीक है अब लोग यहां पर गलती क्या करते है signals अच्छी चीज है ठीक है मगर लोग totally उस पर depend करके बैठ जाते है कि भाई stop loss लगा दी है take profit लगा दी अब market basic reverse भी हो तो हमने बैठे रहना है तो भाईयो 5.5 trillion dollars इसका daily का turnover है market seconds में बदल जाती है तो आपको खुद भी active होना पड़ता है इस मामले में ठीक होगे गाइस और जो लोग stop loss hunting software जिस पर मैं देखके trades देता हूं वो लेना चाहते है मुफ्त में या उस पर बना हुआ यह लेना चाहते है मुफ्त में तो आप नीचे दिये वे number पर रापता कर सकते हैं जो अमीद है कि काफी अच्छा यह भी profit देखे जाएगी रोज की तरह और जिन लोगों को नहीं पता है stop loss hunting software पर काम कैसे करने या वो क्या है इस वीडियो के आखिर में अभी आपको एक best strategy something like की जो एक five videos का course है दस-दस minute की वीडियो वो लाजमी देखें वीडियो लाजमी शेय करें द्वाओं में याद रखें जम के पैसे कमाएं अलाव